प्रदेश के धान खरीदी केंद्रों में लगातार धान की आवक बढ़ रही है। सभी धान खरीदी केंद्रों में किसानों से धान खरीदने के लिए सारे इंतजाम रखे गए हैं। किसानों को उनके बेचे गए धान का भुगतान भी उनके खातों में किया जा रहा है। एक नवंबर से चालू धान खरीदी सीजन में अब तक चार लाख बीस हजार तीन सौ पैंसठ मीट्रिक टन धान की खरीदी की जा चुकी है। लगभग एक लाख तैंतीस हजार छह सौ बीस किसानों ने धान बेचा है। धान के एवज में किसानों को बैंक लिंकिंग व्यवस्था के तहत आठ सौ चौवन करोड़ अंठानवे लाख रुपए का भुगतान जारी कर दिया गया है। खाद्य विभाग के सचिव श्री टोपेश्वर वर्मा ने बताया कि अधिकारी धान की व्यवस्था पर निरंतर निगरानी बनाए हुए हैं। सीमावर्ती राज्यों से अवैध धान परिवहन को रोकने के लिए चेकपोस्ट के जरिए कड़ी निगरानी रखी जा रही है। कोरिया जिले में भी धान खरीदी जारी है। कोरिया कलेक्टर विनय कुमार लंगेह जिले में धान खरीदी की व्यवस्था की निगरानी खुद कर रहे हैं। कलेक्टर ने बताया कि कोरिया जिले में 16 समितियों में धान खरीदी की जा रही है। कोरिया जिले में नौ लाख चवालीस हजार पाँच सौ नब्बे टन धान खरीदी का लक्ष्य रखा गया है, जिसमें अभी तक सात हजार दो सौ अट्ठासी क्विंटल धान खरीदी हो चुकी है। उन्होंने बताया कि जिले में बीस हजार नौ सौ आठ किसान पंजीकृत हैं।
नवंबर से पूरे ज़िले में धान खरीदी की प्रक्रिया स्टार्ट हो गई है। सभी समितियों में और उपार्जन केंद्रों में बेसिक तैयारी भी हो गई है। अभी जो धान की आवक थोड़ी कम है, क्योंकि अभी जो धान में नमी है वो 22 प्रतिशत के ऊपर है, उसकी वजह से अभी ज़्यादा टोकन नहीं कटे हैं। परंतु चार तारीख के लिए कुछ कुछ गाँव में टोकन काटे गए हैं और आगे जैसे ही आवक होगी तो हमारी तैयारी पूरी है। इसके लिए पूरी व्यवस्था करने के लिए एस डी को, तहसीलदार को, हमारे फूड ऑफिसर्स को, जो भी हमारे संबंधित अधिकारी कर्मचारी हैं, उनको विस्तृत दिशा निर्देश।
गौरतलब है कि धान कटाई और मिंजाई का काम पूरा होने के बाद खरीदी केंद्रों में आवक बढ़ रही है।